Integrate it. Add wings to your career.
Hello everyone, आज हम करेंगे SSC 2013 के question paper का सॉल्यूशन, जो अपन उसको कंटिन्यू कर रहे हैं। फर्स्ट पार्ट अपन ने कर लिया है, चलो स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम Jitendra and welcome back to our channel. Question number 23 कर लिए थे, 24 देखो, sand particles are made of, है ना, तो इंफॉर्मेशन बेस्ड क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा डी, क्वार्ट्ज। तो क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर डी। वैसे भी देखो ऑप्शन पहले तीन ऑप्शन हैं वो क्ले मिनरल्स दिए हुए हैं, जो कि आप क्ले मिनरलोजी soil mechanics में पढ़ते हैं, तो ठीक है, तो आंसर ऐसे भी आ गया अपना डी। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a shallow foundation is defined as a foundation which, देखो सेलो फाउंडेशन की डेफिनेशन पे दूसरी बार ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, है ना। तो ये 2010, 11, 12 की बात मैं प्रीवियस ईयर की बात कर रहा हूँ, है ना। 2010, 2011, 2012 में भी अपन ने वहाँ पे एक बार पहले देखा था, सेकंड टाइम में आ रहा है। तो देखो क्वेश्चन ऐसे रिपीट होते हैं, तो प्रीवियस ईयर का ऐसे इसका इंपॉर्टेंस है। क्वेश्चन नंबर 25, सेलो फाउंडेशन की डेफिनेशन है, तरजागी ने क्या बताई थी? तरजागी के according df by B less than equal to 1, df इससे क्या आ जाता है लेस देन 1। ये क्या है? डेप्थ, डेप्थ ऑफ फुटिंग, तो ये है विड्थ ऑफ फुटिंग, ठीक है, depth of foundation and width of footing, ठीक है। तो ये ऑप्शन देख लो कि जो डेप्थ है वो विड्थ से कम है, ऐसा ऑप्शन देख लो। आंसर आ गया अपना, पढ़ो इसको, आंसर आ गया अपना बी। ऑप्शन देख के मैच करो, यही आ रहा है ना, तो आंसर आ गया क्वेश्चन नंबर 25 हो गया। चलो क्वेश्चन नंबर 26 पढ़ो, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है soil mechanics का, पहले यूनिट का शुरुआत में यही पढ़ते हैं अपन। तो चलो क्वेश्चन पढ़ते हैं, फिर आप इसको अटेम्प्ट करने की कोशिश करो। If the volume of voids is equal to the volume of solids, कि VV equals to VS, समझ गए, VV volume of voids equals to VS volume of solids। तो पूछा अपन से वॉइड रेशियो एंड पोरोसिटी पूछी है, क्वेश्चन नंबर 26, ठीक है। तो इसमें पूछा VV equals to VS दिया हुआ अपन से, वॉइड रेशियो का फॉर्मूला बताओ, VV divide by VS, ये इसकी डेफिनेशन होती है, रेशियो दोनों का रेशियो, ठीक है। ये दोनों इक्वल है तो क्या आ गया वैल्यू 1 आ गया। ईटा का जो फॉर्मूला है इन दोनों में रिलेशन क्या क्या, E upon 1 plus E, क्या आ जाएगा 1 डिवाइड बाई 1 प्लस 1, क्या आ जाएगा 0.5। अब इसी ऑर्डर में जैसा पूछा है उसी ऑर्डर में बता दो। तो पहले क्या पूछा है अपन से, पहला पूछा है पोरोसिटी, तो 0.5, जो वॉइड रेशियो है वो 1, तो आंसर आ गया अपना 26 में सी। तो इसको ध्यान रखना, गलती ना हो जाए, इसका जो ऑर्डर पूछा है उसी में बताना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ो, उसको बताओ क्या है आंसर, क्या होगा उसका। तो lime stabilization is very effective in terrain. Lime stabilization है वो कौन किस टाइप की soil में वेरी इफेक्टिव होता है। तो लाइम स्टेबलाइजेशन है वो देखो सैंड में ना वो बिल्कुल भी इफेक्टिव नहीं होता है। तो ये इसमें किस में होता है, ये क्ले में ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो देखो पहला ऑप्शन है सैंडी soil, नहीं सैंड में नहीं होता है। नॉन प्लास्टिक soil जो जनरली क्या होती है सैंडी होती है, वो भी नहीं होता है। स्लिटी soil में भी ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होता है। सबसे ज़्यादा ये किस में होता है, प्लास्टिक क्ले soil. तो आंसर आ जाएगा 27 में डी। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 28 पढ़ो इसको, एक पढ़ो क्वेश्चन आप इसको, और क्वेश्चन पढ़ के देखो क्या दिया हुआ है इसमें। इसमें दिया हुआ है कि अपने पास जो टेस्ट जो अपने किया है ना, उसकी जो प्लेट लोड टेस्ट किया आपने परफॉर्म, तो उसकी जो डायमेंशन क्या है, डायमेंशन है स्क्वायर है प्लेट, है ना, ये 300 mm है। तो उस पर लोड लगाया, कोई इंटेंसिटी है, है ना, और वैल्यू दे रखी है इसने, और लोड इससे अपना सेटलमेंट निकल के आया 15 mm। फिर ये कह रहा है कि सेम का सेम अगर अपन क्या करें, प्रोटोटाइप फुटिंग पे बात कर रहा है, फुटिंग पे सेम का सेम ही फुटिंग जिसकी डायमेंशन दे रखी है, सेम लोड लगाएं या सेम इंटेंसिटी या लोड इंटेंसिटी बता रहा है, सेम इंटेंसिटी लगाएं तो बताओ सेटलमेंट क्या हुआ। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 28, क्वेश्चन नंबर 28 में दे रखा है जो प्लेट है, प्लेट लोड टेस्ट है ना, तो प्लेट है उसकी डायमेंशन क्या दे रखी है, स्क्वायर है, है ना, दे रखी है 300 mm, और जो सेटलमेंट है वो कितना दे रखा है 15 mm, और जो फुटिंग है उसकी बात कर रहा है, है ना, फाउंडेशन की बात कर रहा है ना, तो फुटिंग है उसका क्या हो जाएगा, सेलो फुटिंग है वो उसकी जो डायमेंशन है वो भी स्क्वायर है 1 मीटर का, 1 मीटर स्क्वायर, क्योंकि स्क्वायर वो शेप तो सेम ही होगी, है ना, उसी का ही जैसा अपन को रिक्वायर होता है वैसा ही शेप लेते हैं। ठीक है, अब पूछा अपन से सेटलमेंट पूछा है। ठीक है, पहले देखो soil कौन सी है, क्ले है या सैंड है, दोनों में रिलेशन अलग अलग होता है, है ना। तो इसमें देखो कहाँ लिखा हुआ है, कोहेजिव soil लिखा हुआ है। कोहेजिव soil कौन सी होती है, क्ले होती है। तो इसमें दो फॉर्मूले होते हैं, एक क्ले के लिए एक सैंड के लिए। अपना केस कौन सा है, क्ले के लिए। तो क्ले के लिए फॉर्मूला होता है SF divide by SP equals to BF divide by BP। S क्या है, सेटलमेंट, और F footing, P for plate, और यहाँ B जो है इसकी डायमेंशन है, है ना। ठीक है, अभी मुझे ये बताओ ये फॉर्मूला है, या फिर ये ऐसे हिसाब से बोल सकते हैं कि जो सेटलमेंट होगा वो उसकी जो डायमेंशन है उसके प्रोपोर्शनल होगा। तो इससे मैं ऐसा बता दूं, यही पूछा अपन से, फुटिंग में सेटलमेंट पूछा है, तो क्या आ जाएगा BF divide by BP multiply by SP। BF कितना है, BF है 1 मीटर डिवाइड बाई 0.3 मल्टीप्लाई बाई कितना है ये 15, तो ये कितना आ गया, ये आ गया 50 mm। तो आंसर क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा अपना सी, 28 में सी। समझ गए? तो सीधा सीधा ये फॉर्मूला है, इसमें वैल्यू रखो, आंसर निकालो। छोटा सा है। केस कौन सा है, क्ले याद रखो। सैंड होगा तो अलग फॉर्मूला होता है, तो जब क्वेश्चन आएगा सैंड का तब सैंड का मैं उसको वो आपको बता दूंगा, ठीक है। अभी तो यही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ो, क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन है the specific speed for a turbine has the dimension of. Turbine के लिए पहले तो अपन को स्पेसिफिक स्पीड का फॉर्मूला पता होना चाहिए, उसी से अपन क्या कर सकते हैं, डायमेंशन निकाल सकते हैं। देखो ऑप्शन में दिए हुए ना डायमेंशन, वो इसमें दिखा है एफ दे रखा है, एल दे रखा है, टी। एल अपन को पता है ना, लेंथ के लिए तो टी टाइम के लिए, तो एफ क्या रखा है, ये एफ फोर्स के दे रखा है, है ना। तो इसने क्या कर रखा है, फोर्स है ना, उसकी यूनिट को इसने ओपन नहीं किया है, सारा जो बेसिक जो यूनिट्स होती हैं वो उसमें नहीं रखा है, इसने डायमेंशन में नहीं रखा है, इसने एफ को फोर्स को ही रख दिया है। तो ये क्वेश्चन पे ये थोड़ी सी ना क्वेश्चन बनाने की क्रिएटिविटी होगी, तो ये एग्जाम में थोड़ा सा हो सकता है कि क्वेश्चन ऐसे देखे हुए हो तो थोड़ा अच्छा रहता है, है ना। तो ये एफ जो फोर्स दिया हुआ है ऐसे यहाँ पे, पहले तो ये गलत, बहुत लोगों में ये दिक्कत हो रही होगी अगर क्वेश्चन कभी सोल्व किया है तो ये। अब देखो क्वेश्चन नंबर 29 का देख रहा हूं मैं, स्पेसिफिक स्पीड, ठीक है। टरबाइन, टरबाइन क्या देता है वहां पे, ये हाइड्रोलिक मशीन का क्वेश्चन है ना। टरबाइन अपन को देता है पावर, पावर देता है। देखो मैं फॉर्मूला याद करा रहा हूं इसमें, इसलिए फॉर्मूले में आएगा N S equal to N under root P divide by H की पावर 5/4। पावर देता है इसलिए पावर यहाँ पे अंडर रूट में क्या आता है, पी आता है, पावर आता है, ठीक है। दूसरा अपना यूनिट यहाँ पर निकालूंगा मैं। दूसरा अपना देखिए पंप, पंप के लिए फॉर्मूला होता है, पंप क्या देगा, पंप क्या देता है, किस काम में लेते हैं पंप, डिस्चार्ज के लिए लेते हैं ना, डिस्चार्ज। तो इसके फॉर्मूले में आएगा discharge N S equal to N under root Q divide by H M की पावर 3/4।
तो ये आपको दोनों फॉर्मूले याद रख लो, डायरेक्ट फॉर्मूले ही काम के हैं पहली बात तो, टरबाइन के लिए और एक पंप के लिए, ठीक है। तो मैंने पावर देता है, डिस्चार्ज देता है, इसलिए यहाँ पे डिस्चार्ज आ गया, पावर देता है इसलिए पावर आ गया। फॉर्मूला मैंने आपको याद करवा दिया। यहाँ पे एक पे याद रखो 5/4 पावर आती है टरबाइन में, तो दूसरे में दोनों में याद करने जाओगे तो दिक्कत हो जाएगी। यहाँ पे 5/4 याद किया, यहाँ पे 3/4 दूसरा बच गया, वो 3/4 अपने आप बच गया, ठीक। पहली बात तो ये पावर हो गई, ठीक है। पावर का पावर अंडर डिस्चार्ज से मैंने आपको ये फॉर्मूला बताया स्पेसिफिक स्पीड का। अब यहाँ पे यूनिट निकालते हैं, ये है ना अपने यहाँ तो क्वेश्चन, तो यूनिट निकालो, ठीक है। पावर अपन जानते हैं क्या होता है, वाट, सॉरी यूनिट होता है वाट, जो क्या होता है वर्क डिवाइड बाई टाइम, ये होता है ना। वर्क को क्या ले सकता हूं, F into R divide by time. R जो है ना, एफ डब्ल्यू इंटू क्या होता है, F into R, force into distance, ये होता है वर्क। अब मैं इसको फोर्स की फॉर्म में ही यहां रख दूं क्योंकि इसने फोर्स की फॉर्म में रखा है। एन क्या होता है, इसका क्या आएगा, रेडियन पर सेकंड, ये तो होता है यूनिट। एच क्या है, ये हेड है, इसका यूनिट क्या होगा, हेड का क्या होगा, मीटर में होता है, है ना, तो मीटर में होता है। मीटर के लिए अब मैं देखो यहाँ पे मैं सारी चीजें रख रहा हूँ डायमेंशन, है ना। एन का क्या हो जाएगा, रेडियन पर सेकंड, तो डायमेंशन में बताऊं तो 1/T, time time अकेला ही तो आएगा, 1/T multiply by under root में, इसी को रखना है अंडर रूट में, यही है पावर। तो F into ये क्या है, डिस्टेंस है ना, आर डिस्टेंस है, आर डिस्टेंस के लिए क्या होता है, L divide by time है, T divide by H, ये क्या है, L की पावर 5/4। इसको सोल्व कर लो, इसको सोल्व करते हैं तो F की पावर कितनी आ जाएगी, 1/2, है ना, और T की पावर और ये L की पावर, T की पावर क्या आ जाएगी, T की पावर आ जाएगी माइनस का 3/2। देखिए डिवाइड में है ना, ये डिवाइड में है तो 1 1 प्लस 1/2 माइनस का 3/2। L की पावर और देख लो, L की पावर आ जाएगी 1 माइनस 5/4, क्या कितनी आ जाएगी, माइनस का कितना आ जाएगा, ये माइनस का 1/4 आ जाएगा, तो माइनस का 3/4, तो इसमें आंसर आ जाएगा माइनस का 3/4, 1/2 ये आ जाएगा, इससे आ जाएगा F की पावर 1/2, L की पावर माइनस का 3/4 और T की पावर माइनस का 3/2। ऑप्शन मैच कर लो, ऑप्शन किससे मैच कर रहा है, ऑप्शन मैच कर रहा है A, 29 में आएगा A, ठीक है, ठीक। तो अपना आंसर आ गया, इसको इसमें ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। तो NS same equation उस पर भी पूछा सकता है ना, टरबाइन के केस में पूछा है वैसे ही पंप के केस में पूछा जा सकता है, तो वो क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा। तो वैसे भी है ना, इसने क्या एफ की फॉर्म में पूछ लिया ना, तो वो बेसिक डायमेंशन में पूछे तो आप निकाल सकते हैं उसका भी सेम का सेम ही ऐसे ही, ठीक है। तो अपना आंसर हो गया ए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
क्वेश्चन नंबर 30। तो देखो हाइड्रोलिक मशीन मैंने आपको पढ़ा है नहीं, लेकिन यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ, तो बहुत सारे आपके क्वेश्चन ये मान लो कि जो जितना क्वेश्चन पूछा जाता है ना उतना आप कर दोगे एग्जाम में, इसलिए मैंने उसको आपको अभी तक पढ़ाया नहीं, क्योंकि जो राजस्थान जो जेई है उसमें ज़्यादा क्वेश्चन पूछते नहीं है, है ना, और OCF तो है भी नहीं, तो इसलिए मैंने नहीं पढ़ाया अभी तक, पढ़ा दूंगा उसको टाइम पे। तो ऑफसेट्स are, next question अपना question number 30, offsets are, offset क्या है? तो ऑफसेट है ना वो होते हैं, वो लेटरल मेजरमेंट के लिए यूज़ किया जाता है उनको ना, चेन लाइन से लेटरल मेजरमेंट के लिए। लेटरल मेजरमेंट वो कितने परपेंडिकुलर पे हो सकते हैं, वो किसी दूसरे एंगल पे भी हो सकते हैं। परपेंडिकुलर अगर 90 डिग्री पे हो तो उसको बोलते हैं परपेंडिकुलर ऑफसेट, और किसी और दूसरे एंगल पे हो तो उसको बोलते हैं ऑब्लिक ऑफसेट। तो देखो मैच करो तो lateral measurement from chain line, ठीक है, ये आंसर सही लग रहा है। दूसरा वाला ये आंसर भी यही होगा 30 में, है ना, 30 में ए। और बी पढ़ो, है ना, टाई और check line which are perpendicular to chain line, है ना, ये भी चेक लाइन या टाई लाइन तो होते नहीं है। परपेंडिकुलर वैसे भी इसने लिखा परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर भी ऐसा नहीं होता है क्योंकि वो ओब्लिक भी हो सकता है, है ना, ओब्लिक भी हो सकता है, मतलब किसी और एंगल पे भी हो सकता है। और कुछ देखो दो ऑप्शन और देख लो, उसमें भी कुछ ऐसा लिखा हुआ नहीं है जो अपनी डेफिनेशन मैंने जो बताई है उस पर आता हो, ठीक है। तो लेटरल मेजरमेंट के लिए होता है। तो नेक्स्ट इसमें तो इसने एंगल वाली बात नहीं की है क्या ना ऑप्शन में, तो नेक्स्ट टाइम जब भी क्वेश्चन पूछे तो पूछा जा सकता है ये कि ये सिर्फ परपेंडिकुलर हो सकता है, 90 डिग्री पे हो सकता है या फिर किसी और एंगल पे हो सकता है। तो लेटरल होता है तो उसको लेटरल मेजरमेंट के लिए होता है, 90 डिग्री पे हो तो परपेंडिकुलर ऑफसेट, किसी और एंगल पे हो तो उसको ऑब्लिक ऑफसेट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 31 हो गया, क्वेश्चन नंबर 30 हो गया, 31 देखते हैं। The fore bearing of the line AB and BC दे रखी हैं, पूछा अपन से इंक्लूडेड एंगल, ठीक है, AB and BC के बीच में इंक्लूडेड एंगल पूछा है। क्वेश्चन नंबर 31, डेटा अपने पास है लाइन AB, है ना, लाइन AB का है कितना, ये 40 डिग्री, ठीक है, ये 40 डिग्री A and B, ठीक है, AB हो गया। नेक्स्ट है लाइन क्या है, लाइन BC, BC का 120, 120 होगा, 120 अपन से पूछा है, ये 120 BC, ठीक है। लाइन AB का बियरिंग 40, ठीक, 40 डिग्री, और BC का बियरिंग जो है 120 डिग्री, जो कि 90 से ज़्यादा होता है इसलिए 90 ये मैंने बनाया है। पूछा है अपन से, क्या पूछा है एंगल, एंगल पूछा है अपन से included angle between AB, line AB and BC के बीच में जो इंक्लूडेड एंगल है, ये एंगल अपन से पूछा है, ठीक है। मुझे ये बताओ, मैं इसी को, इसी पीछे वाली लाइन को आगे बढ़ा दूं तो ये एंगल कितना है, सेम का सेम ही है ना, 40 डिग्री, सही बात है कि नहीं है? 40 डिग्री है, ये एंगल यहाँ से यहाँ 40 डिग्री है, यहाँ से यहाँ तक कितना है 120 डिग्री, तो ये बता दो ये कितना हो गया, ये 80 डिग्री हो गया। और इसी लाइन को मैंने आगे बढ़ाया है तो ये एंगल कितना हो जाएगा, ये एंगल है टोटल यहां से यहां, ये कितना है 180 है ना, 180 डिग्री। देखो टोटल ये 180, यहां से ये इतना 80, तो ये एंगल बताओ ये कितना हो गया 180 डिग्री माइनस 80 डिग्री कितना बच गया, ठीक है। फिर से जिसको प्रॉब्लम हो रही हो देखो ये 40 डिग्री अपन से इसी लाइन को आगे बढ़ा दो, ये बियरिंग दे रखी है तो ये इसी लाइन की बियरिंग कितनी होगी 40 डिग्री एंगल। ये एंगल पे फॉर्म में देखना, मैं देख रहा हूँ ना, बता रहा हूँ ना आपको, एक क्वेश्चन पहले ही बताया था पहले पार्ट में कि आपको ये जो है ना फॉर्मूला वॉर्मूला नहीं देखना इसमें, इसमें क्या करना है आपको एंगल बना के देखना है। ये बस कॉपी पेन उठाओ और उसको काम में ले। 40 डिग्री ये एंगल है, टोटल एंगल यहाँ से यहाँ कितना 120 डिग्री, तो कितना हो गया ये 80 डिग्री बच गया। टोटल यहाँ से यहाँ 180 अपन को पता है, तो ये एंगल अपन को चाहिए कितना हो गया सीधे सीधा 180 माइनस 80 100 डिग्री। तो आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा अपना 31 में डी। अगर आपको कोई और फॉर्मूला से क्वेश्चन आता है तो उससे भी सोल्व कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं बता रहा हूँ इसमें गलती नहीं होगी, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की जरूरत है। क्वेश्चन करिए करें थोड़े बहुत तो ये क्वेश्चन हो जाएंगे, ऐसी बात नहीं है। क्वेश्चन है नेक्स्ट अपना, if the sum of northing of traverse exceeds the sum of southing by 1 meter, ठीक है, and the sum of eastings exceeds the sum of westing, ना कि नॉर्थिंग है वो साउथिंग से 1 मीटर ज़्यादा, जो ईस्टिंग है वो वेस्टिंग से 1 मीटर ज़्यादा। तो पूछा है कि क्लोजिंग एरर कितना है, resultant closing error and true bearing. देखो क्वेश्चन नंबर 32, ये दे रखा है, ये नॉर्थ और ये साउथ, ये ईस्ट और ये वेस्ट, ठीक है। नॉर्थ साउथ पे उसको क्या बोलते हैं लैटिट्यूड, ईस्ट वेस्ट पे होता है उसको ट्रेवर्स में क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं डिपार्चर। ये कह रहा है नॉर्थिंग ज़्यादा है ईस्टिंग से, ठीक है, 1 मीटर पे, ठीक है, ये 1 मीटर है, यहाँ पे 1 मीटर, ठीक है, नॉर्थिंग साइड नॉर्थ वाली इस साइड में है। फिर कह रहा है ईस्टिंग ज़्यादा है वेस्टिंग से, तो ये 1 मीटर ज़्यादा है, ठीक है, कुछ ऐसे हो गया, ये 1 मीटर और ये 1 मीटर, ये कह दो ये 1 मीटर, यही है ना। तो ये मुझे बताओ, जो ये 1 मीटर यहाँ से ये 1 मीटर है, इधर 1 मीटर है, इधर इधर 1 मीटर है, इसी को मैंने यहाँ पे लिखा है। तो ये बताओ ये टोटल रिजल्टेंट एरर ये हो गई ना इतनी, तो कितनी आ जाएगी, ये 1 मीटर ये 1 मीटर कितना हो गया 1 प्लस 1 सॉरी अंडर 1, सॉरी क्या बोल रहा हूँ मैं, ये क्या आ गया ट्रायंगल, ट्रायंगल हो गया ना, तो 1 स्क्वायर प्लस 1 स्क्वायर क्या आ जाएगा अंडर रूट 2 आ जाएगा ना, है ना। तो पाइथागोरस से अंडर रूट 2। एंगल बताओ कितना होगा, टेन इनवर्स 1 बाई 1 क्या हो गया 45 डिग्री, ठीक है, एंगल 45 डिग्री और अंडर रूट 2, और कौन सा है ये क्वाड्रेंट, कौन सा है, नॉर्थ ईस्ट, है ना। तो ये बताओ तो एरर कितनी आ जाएगी, अब हो गई अंडर रूट 2 मीटर, ठीक है, और जो एंगल है वो आ जाएगा नॉर्थ 45 डिग्री ईस्ट, ठीक है। ये तो इसमें आंसर आ गया अपना, मैच करो, आंसर आ गया अपना 32 में ए, ठीक है। आसान सा था ना, 1 मीटर नॉर्थिंग 1 मीटर ईस्टिंग में, तो रिजल्टेंट क्या क्या अंडर रूट में 1 स्क्वायर प्लस 1 स्क्वायर, उसका अंडर रूट या आंसर की वैल्यू कितना ही अंडर रूट 2। वैसे भी इतना ही काम चल जाता क्योंकि इसमें अंडर 2 कहीं और ऑप्शन जो है दिख नहीं रहा था, तो यहाँ से ए आ रहा था। बाकी फिर भी आपको ये तो पता ही था 45 डिग्री आएगा, लेकिन नॉर्थ ईस्ट वाले इस वाले में क्वाड्रेंट में है तो अपना आंसर आ गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन पढ़ो, वो भी लगभग सिमिलर इसी के ही है। देखो क्वेश्चन सिमिलर क्वेश्चन है, in a closed traverse sum of north latitude is more than sum of south latitudes. North, south, east, west. North वाली डायरेक्शन में कह रहा है कि नॉर्थ जो है ना, नॉर्थ लेटीट्यूड वो वेस्ट से सॉरी साउथ लेटीट्यूड से ज़्यादा है, तो नॉर्थ वाली डायरेक्शन साइड में होगा। अब नेक्स्ट क्या कह रहा है, also the sum of west departure is more than the sum of east departure, कि वेस्ट जो है ना वो ज़्यादा है, वेस्ट डिपार्चर है, मैंने अभी बताया था ना, तो ईस्ट वेस्ट पे होता है उसको डब्ल्यू क्या बोलते हैं, इसको डिपार्चर बोलते हैं। तो वेस्ट डिपार्चर है वो ईस्ट से ज़्यादा है, तो ये वाला क्वाड्रेंट आ जाएगा। अब देख लो नॉर्थ वेस्ट आंसर आ गया ना अपना, नॉर्थ ज़्यादा है वेस्ट ज़्यादा है, तो जो ज़्यादा है वाला डायरेक्शन है वही आंसर आ जाएगा। आंसर क्या आ गया, नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट क्वाड्रेंट, तो 33 में सी, 33 में सी, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ो। जो क्वेश्चन नंबर 33 था ना, वो 32 के अंदर ही उसका आंसर था, ठीक है। तो अब करते हैं question number 34, the angle between true meridian and the magnetic meridian at the time of observation. क्या होता है ये एंगल, ये क्या होता है, मैग्नेटिक डिक्लिनेशन। आंसर आ गया इसमें बी, 34 में बी। ये तो बिल्कुल बेसिक है ना, ट्रू मेरिडियन और मैग्नेटिक मेरिडियन के बीच में एंगल क्या होता है। देखो ट्रू मेरिडियन जैसे नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, ये ट्रू वाला है, ठीक है, और ये अपना कुछ है तो ये मैग्नेटिक वाला है, मैग्नेटिक नॉर्थ और ये साउथ, ये ईस्ट एंड वेस्ट। तो ये जो एंगल होगा ना, ये होगा अपना डिक्लिनेशन। ये किस डायरेक्शन में है इस बार, अभी कौन सा है डिक्लिनेशन, किस में है, ये ईस्ट डायरेक्शन, देखो ईस्ट में ना, तो इससे ईस्ट में है तो ये डिक्लिनेशन है वो ईस्ट में है, तो ये एंगल जो होगा ना वो इसको बोलते हैं डिक्लिनेशन, ठीक है।
तो इसी को बोलते हैं डिक्लिनेशन। और ये वो ईस्ट डिक्लिनेशन होता है, वेस्ट डिक्लिनेशन तो अभी कौन सा है, ये अपना इस डायग्राम के अकॉर्डिंग ईस्ट डिक्लिनेशन है, ठीक है। नॉर्थ से ईस्ट डायरेक्शन में है तो ईस्ट, वेस्ट डायरेक्शन में है वेस्ट। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, a surge tank is provided in hydro power scheme to. अब देखो ये हाइड्रोलिक मशीन का क्वेश्चन है, ये क्यों प्रोवाइड करते हैं सर्ज टैंक? सर्ज टैंक provide करते हैं reduce water hammer pressure, water hammer को प्रेशर को रिड्यूस करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 35 में आंसर हो जाएगा ए। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, ये fluidmechanics का क्वेश्चन है, मैं आपको अच्छे से बता चुका हूं, ये बिल्कुल देखते ही आपको आंसर आना चाहिए। In a two dimension flow of fluid if a velocity potential function phi exist, phi exist करता है, मतलब फाई एग्जिस्ट करता है, मतलब क्यों कब कब करेगा फाई एग्जिस्ट, तो वो क्या करना चाहिए, लाप्लास इक्वेशन, मतलब डेल स्क्वायर फाई है ना, उसको सेटिस्फाई करना चाहिए। उसको डेल स्क्वायर फाई को इसने ओपन करके रखा है, del square phi upon del x square, del square phi upon del y square equal to 0। ये होता है अपना 2D में लाप्लास इक्वेशन, ये सेटिस्फाई करता है। तो फाई ये एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है, फाई एग्जिस्ट करेगा तो लाप्लास इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा जो कि इसने बता रखा है। तो क्या होगा, फाई एग्जिस्ट करेगा तो फ्लो इरोटेशनल होता है। ये जब मैंने आपको पढ़ाया था टाइप ऑफ फ्लो में, तो मैंने आपको बताया था कि फाई एग्जिस्ट करेगा, कब करेगा, वो must satisfy del square phi equal to 0, जो कि लाप्लास इक्वेशन है, और जो कि इसने कह रहा है कि ये कर रहा है, जो क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो एग्जिस्ट करेगा तो क्या होगा, फ्लो इरोटेशनल होगा, WZ की वैल्यू 0, WZ या ओमेगा जेड की वैल्यू 0, तो इरोटेशनल फ्लो। तो जिसमें जहां भी दिया हुआ है ऑप्शन में इरोटेशनल फ्लो, वो अपना आंसर हो जाएगा। मैच करो, आंसर आया इसना, अपना आंसर क्या आया, सी आया, और किसी में इरोटेशनल दिया हुआ है तो इरोटेशनल एंड इनकम्प्रेसिबल, ठीक है, हो गया। ये मैंने आपको पढ़ाया है टाइप्स ऑफ फ्लो में ना, fluidmechanics आपने जिसने भी पढ़ी है तो वो आराम से ऐसे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेंगे, छोटे छोटे क्वेश्चन, बिल्कुल ही बेसिक क्वेश्चन है ये, ज़्यादा कुछ है नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी मैंने क्लासरूम में ये डेफिनेशन में कराए हुए हैं, तो देखो कितने आसान क्वेश्चन आते हैं fluidmechanics में, तो बहुत आसान से क्वेश्चन आए हुए हैं। Reynolds number is the ratio of the inertia force to the, है ना, इनर्शिया फोर्स डिवाइड बाई, ये दोनों का रेशियो किस कौन कौन से फोर्सेस का रेशियो होता है, रेनॉल्ड नंबर, ये होता है विस्कस फोर्स का। तो आंसर आ जाएगा इसमें inertia to viscous force B, 37 में बी।
अभी थोड़ा सा मैं रिवाइज करवा दूं ताकि ये ऑप्शन को देखते ही, है ना। पहले बताओ ग्रेविटी फोर्स किसके आता है, Froude number. Inertia force to gravity force का रेशियो हो तो क्या होगा, Froude number. Inertia force to elastic force हो तो क्या आता है, Mach number. Inertia force to surface tension force तो क्या होता है, Weber number. Inertia force to pressure force तो क्या होता है, यूलियन नंबर। तो 5 नंबर पढ़े थे अपने, एक क्वेश्चन इस पे पूछा है, 4 ऑप्शन दिए हुए हैं, तो एक हो गया, 3 के बारे में मैंने, चारों के बारे में मैंने बता दिया है, तो ठीक है। तो ये फिर से रिवाइज मैंने आपको करवा दिया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A river training work is generally required when the river is the river, जो रिवर ट्रेनिंग वर्क क्या होता है पहले तो ये देखो, रिवर ट्रेनिंग वर्क ना कहाँ प्रोवाइड करते हैं वो देखेंगे। वो जब रिवर है ना मिंडरिंग टाइप की रिवर हो, मिंडरिंग इसको कहते हैं। रिवर देखो ऐसे करती रहती है ना, ऐसे इस डायरेक्शन में, फ्लो की डायरेक्शन में, फ्लो जहां भी है ना, स्लोप जहां भी दिखेगी उस डायरेक्शन में रिवर फ्लो करना शुरू कर देगी। हाँ, इधर कभी इधर गई कभी इधर गई, इसको बोलते हैं मिंडरिंग, है ना। तो ये रिवर ट्रेनिंग वर्क कैसे कहाँ प्रोवाइड कराएंगे, है ना। रिवर ट्रेनिंग क्या होता है कि इसकी जो ना रिवर ट्रेनिंग वर्क क्यों करते हैं, वो इसलिए करते हैं ताकि जो फ्लो है ना, देखो किस एरिया में यहाँ पे लोग रहते होंगे या फिर कोई अपना कुछ और ये ना जो भी होगा अपना बिल्डिंग होगा या फिर कुछ भी कंस्ट्रक्शन कुछ भी होगा, उससे क्या डिस्टर्बेंस ना हो, कुछ से परेशानी ना हो। जैसे फ्लड व्लड एरिया, खास करके जब मानसून के एरिया में, मानसून के टाइम में जब क्या हो डिस्चार्ज बढ़ जाए तो क्या करता है, ये वाला जो पोर्शन है ये फ्लो इस साइड में हो जाता है, तो अपन को फ्लड सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। तो अपन क्या करते हैं, रिवर ट्रेनिंग करते हैं। रिवर ट्रेनिंग क्या मतलब है कि सीट पाइल वॉल, सीट पाइल जो अपने पड़ी है soil mechanics में वही लगा जाते हैं, जिससे क्या है कि जो फ्लो है ना वो इस डायरेक्शन में अपन क्या करते हैं उसको रिवर को डायरेक्शन देते हैं, फ्लो की डायरेक्शन देते हैं, उसको बोलते हैं रिवर ट्रेनिंग। वो कहाँ पे होती है, कहाँ किस केस में करते हैं, जो अगर रिवर मिंडरिंग टाइप की हो तो वो मिंडरिंग करते टाइप ऐसे वाले। तो आंसर आ जाएगा अपने 38 में बी। आपको पता चल गया मिंडरिंग क्या होता है रिवर का, आपको ये पता चलेगा कि जो रिवर ट्रेनिंग वर्क है वो क्या होता है, उसका मीनिंग क्या है, ठीक है, समझ गए। तो चलो क्वेश्चन नंबर 39। ऐसे तो देखो डायरेक्ट याद रख लेते कि मिंडरिंग टाइप में करते हैं, लेकिन आपको पता ही नहीं मिंडरिंग क्या होता है, या आपको रिवर ट्रेनिंग का मतलब पता नहीं है, तो पता होना चाहिए। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, the water utilise by plants is available in the form of. देखो वाटर यूटिलाइज किस फॉर्म में, कौन सा जो करता है ना, जो वाटर यूटिलाइज करता है प्लांट्स, और जो वो कौन सी फॉर्म में होता है, वो होता है कैपिलरी वाटर, ठीक है। तो आंसर आ गया अपना 39 में सी।
ठीक है। और वैसे भी ना जो कैपिलरी एक्शन के जरिए ही वाटर जो है ना जो soil से आके पूरे ट्री में सर्कुलेट होता है ना, जड़ों से रूट से लेके लीव तक। जो मैंने आपको बिल्डिंग मटेरियल का जो एक क्वेश्चन आता है ट्री, जो ट्री के बारे में मैंने बताया था कहाँ से कहाँ से जाता है, थोड़ा सा मैंने डायग्राम बना के बताया था, 2010 में क्वेश्चन आया था उस पर बताया था। जो क्वेश्चन नंबर 40 डेफिनेशन है, bulk modulus of fluid is the ratio of, है ना, इसकी डेफिनेशन पूछिए, फॉर्मूला पूछा है इसका। क्वेश्चन नंबर 40 देखो, मैंने fluidmechanics पढ़ाया था तो उससे पहले ही लेक्चर में मैंने ये बताया था बीटा इक्वल टू 1/k, है ना, और जिसमें k जो है ना वो था अपना बल्क मॉडुलस, है ना, उसका रेशियो क्या था, ये जो रेशियो था del P by del V, ये फॉर्मूला था del P by del V, ठीक है। तो डेल पी क्या है, ये क्या है, प्रेशर, चेंज इन प्रेशर, है ना, फ्लूइड में प्रेशर आ जाता है, और वही अगर स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल पढ़ते हैं तो वहां पे स्ट्रेस बोल देता है उसी को ही, ठीक है। तो चेंज इन प्रेशर, और ये क्या आता है, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, ठीक है। तो वॉल्यूम में कितना चेंज है, ये वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, तो चेंज इन प्रेशर ये, या फिर इसमें चेंज इसने इंक्रीज लिखा है तो चेंज इन प्रेशर, ठीक है, वो डिपेंड जितना जैसा चेंज करेंगे वैसे ही इसमें वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन भी वैसे ही आता है, ठीक है, चेंज इन प्रेशर। और ये क्या है, ये वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन। देख लो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है, सी, 40 में आ गया सी। ये बताया था ना मैंने आपको ये फॉर्मूला, तो फॉर्मूले से क्वेश्चन अपना हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question number 41, the buoyancy depends upon. Buoyancy क्या होता है, the buoyancy क्या होता है, जब भी कोई ऑब्जेक्ट जो है अपना वाटर में या फिर किसी लिक्विड में, फ्लूइड में, सॉरी फ्लूइड में सबमर्ज्ड होता है ना, पार्शियली सबमर्ज्ड होता है या फ्लोट कर रहा होता है, तो एक जो फोर्स है उसकी अपवर्ड डायरेक्शन में लगता है, तो उसको बोलते हैं बॉयंट फोर्स, ठीक है। जो बॉयंट फोर्स जो है ना FB, उसको उसकी वैल्यू इतनी निकल के आती है रो जी वी। रो आपको पता है फ्लूइड का डेंसिटी, जी आपको पता है ना एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, और वी जो है वो वॉल्यूम ऑफ डिस्प्लेस्ड फ्लूइड, ठीक है। और ये लिख के आता है वेट ऑफ, ये equal to weight of displaced fluid. अब देखो तो जो बॉयंट फोर्स है वो क्या होता है, वेट ऑफ डिस्प्लेस्ड फ्लूइड ही होता है। तो ऑप्शन मैच करो, आंसर क्या आ जाएगा अपना, वेट ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस्ड, ठीक है, लिक्विड डिस्प्लेस्ड या लिक्विड या फ्लूइड, आंसर हो गया अपना। तो आंसर हो गया 41 में 41 में बी, ठीक है। ये आ गया ना वेट ऑफ डिस्प्लेस्ड फ्लूइड, यहाँ फ्लूइड लिखा है, इसने लिक्विड बता दिया, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है the discharge over a rectangular notch is. ये क्वेश्चन तो मैंने 2012 का जो क्वेश्चन सोल्व करवाया, क्वेश्चन पेपर सोल्व करवाया था, उस वाले लास्ट वाले पार्ट में मैंने बताया था, एक तो रेक्टेंगुलर का केस हो, एक ट्रायंगुलर का केस हो, दो फॉर्मूले बताए थे डिस्चार्ज के, है ना, नोच के। तो ये रेक्टेंगुलर का इसने क्वेश्चन पूछ लिया, मैंने दोनों फॉर्मूले वहां पे बताए थे। तो मैं फिर से बता रहा हूं रेक्टेंगुलर का केस वाला फॉर्मूला, रेक्टेंगुलर नोच, ठीक। क्या होगा फॉर्मूला, Q equals to ये फॉर्मूला, ठीक है। रेक्टेंगुलर के लिए मैंने याद करने का ये फॉर्मूला है। अब देखो याद करने के लिए बताया था कि रेक्टेंगुलर ट्रायंगुलर में 3 नहीं आता है तो इसमें 3 आ गया। तो पावर देखो अपन को यही पूछा है, Q proportional to H की पावर 3/2। ये पूछा है the discharge over a rectangular notch is directly proportional to H की पावर कितना है 3/2। तो आंसर हो गया अपना बी। पावर पूछी इसने, यही तो पूछा है, आंसर आ गया बी कि डायरेक्टली है इनडायरेक्टली है या पावर कितनी है। तो पावर है 3/2, डायरेक्टली है तो आंसर आ गया अपना बी, ठीक है। तो ऐसे ही ट्रायंगुलर के लिए है, ट्रायंगुलर में पावर आती है 5/2, ठीक है। और ये वैल्यू भी थोड़ी चेंज हो जाती है, तो मैंने फॉर्मूला बताया है, क्वेश्चन आएगा दोबारा तो दोबारा इसकी बात कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question number 43, the most economical section of a rectangular channel is one having hydraulic radius equal to. Most economical, ये OCF का क्वेश्चन है, ठीक है। तो OCF में मैंने अभी पढ़ाया नहीं है तो अभी देख लो, OCF में most economical section in case of rectangular channel. Question number 43, ये अपना रेक्टेंगुलर चैनल है, ये इसकी डेप्थ है बी, डेप्थ है वाई और ये इसकी विड्थ है बी, ठीक है। ऐसे मोस्ट इकोनॉमिकल सेक्शन के लिए अपन क्या करते हैं, पी को मिनिमम करते हैं, ठीक है। पी क्या है, पेरीमीटर को मिनिमम किया जाता है, इसको मिनिमाइज किया जाता है, और तो उसको इसके लिए क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे, है ना, वाई के रिस्पेक्ट में। तो अपन वो सारा काम अभी नहीं करते हैं, पहले तो ये लिखें पेरीमीटर क्या आ जाएगा, बी प्लस वाई, वाई क्या हो जाएगा 2y, तो और एरिया क्या आ जाएगा बी इंटू वाई। तो अपन क्या करेंगे, बी को वाई की टर्म में रख दो और पी को, पी जो पेरीमीटर है उसको मिनिमाइज कर दो, और उससे निकल के आता है condition b equals to 2y, ठीक है। ये कंडीशन निकल के आती है मोस्ट इकोनॉमिकल के लिए। अपन से पूछा क्या है, अपन से पूछा है ये पूछा क्या है, ये रिलेशन तो ये निकल के आता है रिजल्ट तो ये, ठीक है, इसी को यूज करेंगे आगे। अपन से पूछा है हाइड्रोलिक रेडियस जो है ना उसकी वैल्यू क्या होगी। हाइड्रोलिक रेडियस का फॉर्मूला होता है R equal to A by P, area divide by perimeter. तो एरिया देखो इससे अब इसकी वैल्यू रुक के फिर एरिया क्या हो जाएगा बाद में बता दो, y की टर्म में बता दो एरिया क्या हो जाएगा 2y square, ये जाओ y plus y 4y। अब बता दो इन दोनों की रेशियो तो आप निकाल ही सकते हो, 2y square divide by 4y, y से y cancel आ गया तो y y2। तो देखो तो जो क्या हो जाएगा डेप्थ का हाफ हो जाएगा। तो अब देख लो हाफ ऑफ डेप्थ कौन सा आंसर आ रहा है, सी आ रहा है, 43 में सी, ठीक है। मोस्ट इकोनॉमिकल के सेक्शन का जो मोस्ट इकोनॉमिकल जो कंडीशन है वो ये होती है। बाकी तो उसके बाद में ये हाइड्रोलिक रेडियस पूछे या पेरीमीटर पूछे या एरिया पूछे, जो भी वैल्यू पूछ सकता है, लेकिन आपको कंडीशन ये याद रखनी है। रेक्टेंगुलर केस में most economical B equal to 2y, जो विड्थ है वो डेप्थ का 2 टाइम्स होती है, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, पढ़ो इसको। In rectangular channel the ratio of specific energy at a critical depth और critical depth EC to the critical depth YC, ये पूछा था। EC by YC का वैल्यू इसने इतना रेशियो पूछा है इसने। EC क्या है जो है वो क्या है इसने स्पेसिफिक एनर्जी है एट क्रिटिकल डेप्थ, EC है specific energy at critical depth and YC मतलब कि क्रिटिकल डेप्थ का रेशियो इसने पूछा है। कहने का मतलब है अपन से ये इसने पूछा है 44 में क्या है, चैनल कौन सा है, रेक्टेंगुलर है ना, रेक्टेंगुलर। रेक्टेंगुलर केस में क्या होता है, EC ये specific energy at critical depth वो क्या होती है, और इसमें वो होती है 3/2 of YC, critical depth, YC है वो क्रिटिकल डेप्थ है। ये फॉर्मूला होता है रेक्टेंगुलर के केस में। इसमें YC क्या होती है, YC equal to Q square by G की पावर 1/3। तो आपको ये फॉर्मूला याद हो, अभी तक मैंने OCF नहीं पढ़ाया है तो इसलिए आपको याद हो अभी से तो अच्छी बात है, है ना। तो ये फॉर्मूला ये बता दो आप, देखो EC by YC का बता दो, इसी फॉर्मूला से EC by YC क्या हो जाएगा, EC by YC 3/2 है, जिसको क्या लिखते हैं 1.5। आंसर बता दो क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा अपना सी, 41 में, सॉरी 44 में सी। रेक्टेंगुलर कोर्स में EC equal to 3/2 YC, same का सेम ये ट्रायंगुलर होता, ट्रायंगुलर सेक्शन ट्राइएंगुलर होता है तो क्या होता है, EC equal to formula होता है 5/4 YC। क्योंकि नेक्स्ट टाइम कभी ये जरूरी नहीं कि रेक्टेंगुलर में पूछे तो ट्रायंगुलर पे ही पूछ सकता है, तो ये फॉर्मूला आपको मैं अभी याद दिला रहा हूँ, याद हो जाए, है ना। बार बार देखो तो एक ही फॉर्मूले है ना, बार बार रिपीट करोगे तभी सही होगा, ठीक है। उसमें जबकि YC का फॉर्मूला होता है 2Q square divide by GM square की पावर 1/5, ठीक है। तो ये चार फॉर्मूले हो गए, ये आपको थोड़ा याद हो तो OCF के लिए, तो क्वेश्चन इन पे किसी पे भी बन सकता है। अपना क्वेश्चन हो गया, आंसर आया सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 45, पढ़ो इसको, पढ़ो। In open channel flows the characteristics length commonly used in defining the Reynolds number. देखो इसमें गलतियां होती हैं काफ़ी लोगों की। अपन रेनॉल्ड नंबर जो ज़्यादा यूज क्या करते हैं, रेनॉल्ड नंबर यूज करते हैं या फ्राउड नंबर यूज करते हैं ओपन चैनल में, मुझे ये बताओ। इसकी वैल्यूज मैंने आपको बता रखी हैं, क्या होती है, 500 से कम हो तो लेमिनार, और इससे 2000 से ज़्यादा हो तो वो टर्बुलेंट ओपन चैनल केस में रेनॉल्ड नंबर की। ये मैंने आपको वैल्यू बताई थी, तो मैं फिर से इसको रिवाइज किया पहले तो। दूसरी बात देखो, अपन ओपन चैनल के केस में क्वेश्चन नंबर 45, ओपन चैनल OCF में क्या करते हैं, फ्राउड नंबर है उसका ज़्यादा यूज होता है, क्योंकि ग्रेविटी फोर्स इसमें अप्लीकेबल होता है ना, इसलिए ये करते हैं। इसका फॉर्मूला होता है GYC या GYC GLC, ठीक। GLC क्या है, ये कैरेक्टरिस्टिक्स लेंथ है जिसकी, देखो यहाँ देखो फ्राउड नंबर है, ये गलतियाँ यहाँ होती हैं, मैं बता रहा हूँ ना, इसलिए मैंने आपको थोड़ा डिटेल में बता रहा हूँ। इसमें LC होती है area by top width, A by T, है ना, एरिया बाई टॉप विड्थ, ठीक है। जो रेक्टेंगुलर का अगर चैनल बता दूं, शेप अगर रेक्टेंगुलर है तो एरिया क्या हो जाएगा, एरिया देखो रेक्टेंगुलर है, ठीक है, ये है B और ये है डेप्थ है Y, तो एरिया क्या हो जाएगा B into Y divide top width, top width भी बॉटम विड्थ दोनों सेम होती हैं, तो B cancel होके आ गया Y। तो अपन ज़्यादा यूज क्या करते हैं, Y depth use करते हैं, वो इसलिए यूज करते हैं, कहाँ से आती है वो रेक्टेंगुलर के केस में यूज करते हैं, इसलिए आती है YC, यहाँ डायरेक्ट YC रख देते हैं, इसलिए वो डेप्थ नहीं आती है, वो क्या आती है, ये फ्राउड, ये अपना क्वेश्चन तो रेनॉल्ड नंबर पे, लेकिन मैं दोनों में बता रहा हूँ अभी। फ्राउड नंबर केस में हो तो वो एरिया बाई टॉप विड्थ आता है, ठीक है, एक ऑप्शन जो वो भी दिया हुआ है, तो ये डेप्थ नहीं करना है गलती से भी। तो फ्राउड नंबर केस में आता है अपना एरिया बाई टॉप विड्थ, जो कि रेक्टेंगुलर केस में हो जाती है डेप्थ, ठीक है, जो कैरेक्टरिस्टिक्स लेंथ है वो। अब वही अगर रेनॉल्ड नंबर करें ना, रो we Rho V LC divide by mu. जो LC है ना वो होती है हाइड्रोलिक रेडियस, हाइड्रोलिक रेडियस। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, हाइड्रोलिक रेडियस। अपना क्या पूछा अभी, अभी पूछा अपन से रेनॉल्ड नंबर, तो अपना आ जाएगा हाइड्रोलिक रेडियस 45 में सी। लेकिन ये कंफ्यूज नहीं होना है रेनॉल्ड नंबर से फ्राउड नंबर से। फ्राउड नंबर में क्या आता है, एरिया बाई टॉप विड्थ। देखो देखो फॉर्मूला दिया हुआ ना, एरिया बाई टॉप विड्थ, ये जो ऑप्शन दिया हुआ ना डी, और उससे रेक्टेंगुलर केस में निकल के आता है डेप्थ, जो वो भी एक दे रखा हुआ डेप्थ ऑफ फ्लो पहला ऑप्शन दिया हुआ है। देखो तीन ऑप्शन और एक दे रखा है वेटेड पेरीमीटर, तो चलो आप गलत नहीं करते, तो तीनों में से आप कोई सा भी आंसर कर सकते हैं, depth of flow, hydraulic radius and area of area divide by top width. गलती से तीनों में से कोई भी आप कर सकते हैं, तो गलती नहीं करनी है, है ना। इसलिए आंसर फ्राउड नंबर केस में आता है ये एरिया बाय टॉप विड्थ, जो रेक्टेंगुलर केस शेप हो तब वो डेप्थ भी हो जाती है, लेकिन फ्राउड ये रेनॉल्ड नंबर के केस में क्या आता है, हाइड्रोलिक रेडियस, जो कि अपना आंसर हो गया सी। गलती नहीं करनी है। अब क्वेश्चन नंबर 46 में ये न्यूमेरिकल में अगर न्यूमेरिकल भी आता है ना तो आप इसमें गलती कर देंगे तो सब कचरा हो जाएगा। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question number 46। A beam fixed at both ends, ठीक है, कैरी ए यूनिफॉर्मली यूडीएल कैरी कर रहा है, दोनों एंड पे फिक्स है। अब पूछ क्या रहा है, the ratio of bending moment at the support to the bending moment at the mid span. Question number 46। ये दे रखा अपन को ऐसा और ये ऐसा और ये ऐसा ऐसा ऐसा, ये लेंथ एल है इसकी और ये यूडीएल लग रहा है, ठीक है, डब्ल्यू किलोमीटर पर मीटर। अब कह रहा है कि सपोर्ट पे और मिड डेप्थ पे जो है इन दोनों का रेशियो पूछ रहा है। तो पहले तो अपन को बीएमडी इसका पता होना चाहिए। तो आपको दो स्टैंडर्ड केस होते हैं, है ना, उनमें से एक है अपना ये, इसका ये होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर यूडीएल लग रहा हो तो यहाँ आता है WL square by 12 moment आता है दोनों सपोर्ट पे। तो इसलिए इसका जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम कुछ ऐसा बनता है, नेगेटिव नेगेटिव, ये पॉजिटिव, ठीक है। ये वैल्यू आती है, ये आती है WL square by 12, इस साइड में भी वही है WL square by 12, और ये आती है वैल्यू, ये आती है WL square by 24, ठीक है। तो ऐसा है। अब ये आती है मैक्सिमम जो है किस पे होता है, वो मिड इस पे होता है, मिड पे होता है, ठीक है। अब ये बताओ इसने क्या पूछा है, इस रेशियो किसका पूछा है, है ना, वो याद रखना, इसको ऑर्डर में याद रखना, गलती मत कर देना। सपोर्ट ऑफ the, ठीक है, bending moment at the support, support पे कितना है WL square by 12 divide by WL square by 24, जो कि मिड पे है, ठीक है। तो कितना आ गया, ये आ गया ये आ गया 2, तो आंसर आ गया इसमें 2 आ गया ना, तो आंसर आ गया इसमें डी, 46 में डी। सब पहले पूछा area divide at the support to the mid span, support पे कितना है W square by 12 और इस पे W square 24, तो ज़्यादा कौन सा है ये है ना, तो आंसर आ गया अपना हो गया डी। ठीक है, ये तो हो गया। एक सिमिलर केस और बनता है अपना, अगर लोडिंग कंडीशन किसने ये करा है ना, सिमिलर मैं अक्सर बता रहा हूँ, ये question next time similar question ही बन जाए, बस क्या कर दे लोडिंग चेंज कर दे। तो आपको क्या करना है, लोडिंग कर रहा है मिड, इस पे मिड स्पान पे लोड है, कंसंट्रेटेड लोड लग रहा है W, तब बताओ वही है सेम की सारी कंडीशन और सारी चीज़ें सेम, तो क्या हो जाएगा अगर यहाँ पे लग रहा होता ना तो ये एंड मोमेंट्स इसके आते हैं WL/8 WL/8। इस केस में जो BMD बनेगा है ना, BMD बना रहे हैं, BMD बनेगा वो कुछ ऐसा बनता है। स्टैंडर्ड केस है इसलिए आपको याद रखना है, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव। ये वैल्यू है कितनी है, ये तो उतनी है WL/8, देखो WL/8, ये भी सेम का सेम एंड मोमेंट पे है WL/8। ये वैल्यू कितनी होती है, ये वैल्यू भी WL/8। तो इस केस में क्या आ जाएगा, WL/8 divide by WL/8 कितना आ जाएगा आंसर 1 हो जाएगा। समझ गए ना, समझ गए। इस केस में भी सिमिलर क्वेश्चन बन सकता है, उसमें आंसर आ जाएगा 1, पीछे वाले में कितना आंसर आया था 2। ये देखो अब ये एक क्वेश्चन और बनता है इस पे, इन दोनों क्वेश्चन में सेम का सेम उसी क्वेश्चन में उसकी शेप बस ये थी, ये शेप दी, लेकिन इस पे ये दो है ना, ये यहाँ पे देखो बेंडिंग मोमेंट जो है ना साइन चेंज कर रहा है, तो वो क्या होता है, वो होता है POC, point of contraflexure. तो इसमें पूछे number of point of number of POC कितने हैं, पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर कितने हैं, दो हैं, इसमें भी दो थे, इसमें भी दो हैं, तो इसमें POC कितने हैं दो, दोनों केस में दो दो, तो इसमें रेशियो क्या इतना आता है, रेशियो आ जाता है 1। ठीक है, तो सिमिलर क्वेश्चन है, बस लोडिंग चेंज हो गई, तो आंसर अपना देखो चेंज होता है किस हिसाब से, और रेशियो पे भी डिपेंड करता है किसका रेशियो पूछ रहा है, वो सपोर्ट पे पहले है या फिर किस, वो भी आपको ध्यान रखना, गलती नहीं करना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, from a circular plate of diameter 6 centimetre a circle is cut out whose diameter is a radius of the plate. कि डायमीटर 6 सेंटीमीटर का डायमीटर का सर्कुलर प्लेट है, उससे अपने एक क्या करा, एक सर्कुलर ना सर्कल एक सर्कल काटा, ठीक है, इसकी डायमीटर जो है वो कितनी है, उसकी रेडियस के बराबर मतलब कि 3 सेंटीमीटर है। अब पूछ रहा है, फिर ये पूछ रहा है कि the distance of centre of gravity, CG की डिस्टेंस पूछ रहा है of the remainder from the centre of circular plate. Question number 40, question number 47, sorry मैं क्वेश्चन नंबर 48 करने लग गया, तो क्वेश्चन नंबर 48 पहले कर लो, क्वेश्चन नंबर 48 पहले कर लो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 48 में है, पहले मैं पढ़ने लग गया तो क्वेश्चन नंबर 48 कर लो। क्वेश्चन नंबर 48 में क्या है, देखो कुछ ऐसा दिया हुआ है, ये है अपनी सर्कुलर प्लेट, डायमीटर क्या है इसकी 6 सेंटीमीटर, लेकिन इसने कहा है कि कुछ ऐसा करके जिस एक सर्कल काट लिया जिसकी डायमीटर कितनी है, डायमीटर इसकी रेडियस के बराबर, तो कितना आ गया 3 सेंटीमीटर। ये इसने काट लिया है, ये मैं इसको डार्क में इसको कर दिया मैंने। अब ये कह रहा है जो बच गया एरिया, जो बच गया इसके अलावा जो बच गया, जो मैंने हैचिंग कर दी इसके अलावा जो बच गया उसका सीजी चेंज हो जाएगा ना, पहले की इस तरह सेंटर पे थोड़ी ना सीजी, अब वो चेंज हो जाएगा, वो कहाँ पे होगा, इस सीजी से उसकी डिस्टेंस, इसके सेंटर से इसकी सीजी की डिस्टेंस पूछी है। तो अपन निकालते हैं y bar equals to a1 y1 minus a2 y2 divide by a1 minus a2, ठीक है। अब ये बताओ, ये a1 y1 bar y2 बार है, a1 area पूरे सर्कल का एरिया, a2 area है ना, a1 है पूरा फुल सर्कल, जो 1 वाला ना ये फुल वाला है, और ये स्मॉलर वाला है, फुल सर्कल फुल, ये बिगर वाला सर्कल, ठीक है, बिग सर्कल। अभी इसमें बताओ ये निकाल सकते हैं एरिया, y1 पूछा है, y1 ये डिस्टेंस क्या है इस सेंटर से और इसकी सीजी से डिस्टेंस, इससे और सर्कुलर की डिस्टेंस, ये डिस्टेंस क्या होगी, ये जीरो होगी ना सेंटर से, और इस पूरे जो बिगर वाला है उसकी डिस्टेंस क्या है वो जीरो, तो ये पूरा ये टर्म जीरो बन जाएगा। तो मैं माइनस स्मॉलर का एरिया क्या आ जाएगा pi by 4 into 3 square multiply by y2, कितना डिस्टेंस हो जाएगा, ये सीजी है यहाँ पे, ये सेंटर है यहाँ पे, डिस्टेंस कितना हो जाएगा 3/2, तो रख दिया मैंने 3/2 divide by pi by 4, bigger का area 6 square minus pi by 4 3 square, इसको सोल्व करो आ जाएगा ये 1/2 सेंटीमीटर, जो सोल्व क्या, जिसको क्या लिखते हैं 0.5 सेंटीमीटर। तो आंसर मैच कर लो, आंसर आएगा 48 में डी। फॉर्मूला ये सॉलिड मैकेनिक्स का क्वेश्चन है, है ना, ये इंजीनियरिंग मैकेनिक्स में भी बोल दो, है ना, बिल्कुल शुरुआत में है ये तो, ठीक है। तो कॉलेज में आपने जहाँ भी पढ़ा हो तो ये क्वेश्चन बिल्कुल ही आसान सा है सीजी निकालने का। तो y equals to ना a1 y1 minus a2 y2 divide by a1 minus a2, values रख दो, आंसर निकाल लो, ठीक है। चलो अब क्वेश्चन कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 47 जो अभी अपना छूट गया था। क्वेश्चन नंबर 47 पढ़ो। In case of biaxial stress the maximum value of shear stress is given by, देखो ये पूछ रहा है कि in case of biaxial stress, आपने मैक्सिमम स्ट्रेस पूछा, इसने मैक्सिमम शियर स्ट्रेस की वैल्यू पूछा है। तो आपने som पढ़ा है, है ना, उसमें आपने पढ़ा होगा मोर सर्कल पढ़ा होगा। मोर सर्कल कुछ ऐसा होता है, ठीक है, इसमें यहाँ पे ये वैल्यू क्या है सिग्मा 3, ये वैल्यू क्या है सिग्मा 1, ये जो मोर सर्कल है इसका सेंटर, और ये क्या है, ये होता है टाउ मैक्स, टाउ मैक्स, तो टाउ मैक्स है वो ये है, सही बात है ना, टाउ मैक्स। तो टाउ मैक्स ये वैल्यू है ना टाउ मैक्स, तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी sigma 1 minus sigma 3 divide by 2। Diameter क्या है सिग्मा 1 माइनस सिग्मा 3, और ये क्या है रेडियस के बराबर है, तो sigma 1 minus sigma I2 sigma I3 divide by 2, ठीक है। वो डिपेंड कर रहा है 1 या सिग्मा 1, ये मैं कई जगह देखा होता है सिग्मा 2 लिखा होता है, कई जगह होता है सिग्मा 3, वो डिपेंड करता है आप किस में ले रहे हो, डायमेंशन कितने में, 2D 3D, तो वो डिपेंड करता। तो मैंने ये मान के चला है sigma 1 minus sigma 3 divide by 2, option match कर लो। तो ऑप्शन देखो आंसर आएगा इसमें half of the difference of the normal stresses, difference है उसका हाफ, आंसर हो गया अपना बी। तो 47 में आंसर बी। वैसे भी ये टाउ मैक्स इक्वल टू आता है, फॉर्मूला याद रखो sigma 1 minus sigma 3 divide by 2, ठीक है। अब चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना और लास्ट क्वेश्चन है ना इसका, फिर अपन आगे कंटिन्यू रखेंगे इसको, क्वेश्चन पढ़ो उसको। In a section undergoing pure bending the neutral surface है ना is subjected to, bending है, प्योर बेंडिंग है, क्वेश्चन नंबर 49 बेंडिंग है। तो देखो बेंडिंग स्ट्रेस जो होती है कुछ ऐसे होती है, आपने som में पढ़ा है, बेंडिंग स्ट्रेस कुछ ऐसे होती है, ठीक है। प्योर बेंडिंग है, सिर्फ बेंडिंग बेंडिंग लग रहा है, है ना, और कोई लोड नहीं है, तो सिर्फ यही लगेगा, शेयर का शेयर जो शेयर स्ट्रेस है वो लगेंगे नहीं, सिर्फ और सिर्फ बेंडिंग स्ट्रेसेस आएंगी, ठीक है। अब ये मुझे ये बताओ बेंडिंग स्ट्रेसेस आएंगी ना इस पर प्योर बेंडिंग के केस में, क्योंकि शेयर फोर्स तो जीरो आ जाएगा उसमें, तो शेयर फोर्स जीरो आ जाएगा। तो इसमें केस में ये बताओ मुझे, डिपेंड करेगा कि हुकिंग है सेगिंग है तो किस साइड कंप्रेसिव हुआ, किस साइड में जो भी होगा। लेकिन ये अपन को एक चीज हमें पता है हमेशा कि जो स्ट्रेन का जो डायग्राम है कुछ ऐसे बनता है, कुछ ऐसे बनता है। तो वो पॉजिटिव स्ट्रेन किस डायरेक्शन में, नेगेटिव किस में आएगा, वो हुकिंग और सेगिंग पे डिपेंड करेगा। लेकिन अपन को ये पता है न्यूट्रल एक्सिस है ना, उस पर जो है ना जीरो आएगा, अपन को स्ट्रेन जो है जीरो मिलेगा, ये अपन को पता है। तो आंसर क्या आ गया इसमें, आंसर आ गया इसमें सी, 49 में आंसर आ गया सी, क्योंकि बेंडिंग के केस में सेगिंग है हुकिंग है, उसके अकॉर्डिंग कौन सा कंप्रेशन साइड है कौन सा टेंशन साइड है वो उस पर डिपेंड कर जाएगा। लेकिन ये बात पक्की है, दोनों ही केस में न्यूट्रल एक्सिस पे जो स्ट्रेन है वो जीरो मिलेगा, क्योंकि ऐसा डायग्राम बनता है और जो है ना ये सिर्फ और सिर्फ प्योर बेंडिंग है, इसमें शीयर आ नहीं रहा है, shear force zero आता है, तो अपना आंसर हो गया है 49 में सी। चलो आगे अपन इसको कंटिन्यू रखेंगे। Thank you.
Thank you for watching the video. Please like, share and subscribe the channel Integrate It.